नमस्कार मित्रों, कैसे हैं भाई? मुझे आशा आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो इससे पहले बहुत सारे वीडियोज़ आपके सामने आ चुके हैं त्रिकोणमिति के। मुझे आशा कि आपने वो सारे के सारे देखे होंगे। अगर आपने नहीं देखे हैं तो फिर आप सबसे पहले उनको जाके देखिएगा, उसके बाद मेरे इस वीडियो पर आइएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसके अलावा आपको ये भी पता होगा, इसी यूट्यूब चैनल पे कल से आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, एरिया एंड वॉल्यूम, उसकी जो एक्सरसाइज है वो भी आपकी जो उसका पहला भाग है, जो बेसिक भाग वो आ चुका है और आज सेकंड भाग आएगा, तो आप उसके लिए भी तैयार रहे, उसको भी बहुत अच्छे से देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठा सके, इसको पढ़ सके। तो त्रिकोणमिति का आज आठवां भाग है और आठवें भाग में हम लेकर आए हैं क्वेश्चन नंबर 18। इससे पहले आपके 17 क्वेश्चन हो चुके हैं सात भाग में। जो पहला भाग था वो बेसिक था और सारे के सारे जो आपके वीडियोस है, इस वीडियो के जो आपका डिस्क्रिप्शन है उसमें सभी के लिंक आपको मिलेंगे वन टू सेवन, एक से सात। अगर आप किसी वीडियो को नहीं देख पाए हैं तो आपको सारे के सारे लिंक मिलेंगे, उस लिंक पे जाके क्लिक कीजिएगा और आप वो वीडियो देखिएगा। तो आज आपका क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 18। क्या है देखते हैं 18। ये class 10th के लिए, चाहे राजस्थान बोर्ड हो, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, कहीं का भी बोर्ड हो, class 10th के लिए बहुत ही महत्व की चीज़ें, इंपॉर्टेंस रखता है। तो शुरू करें। ये आपका क्वेश्चन नंबर 18। 18 क्या है देखो एक मिनट के लिए। 1.5 मीटर लंबा एक लड़का 30 मीटर ऊंचे भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। तो पहला काम क्या है अपना, हमेशा मैं आपको समझाता हूं क्या पहला काम, सबसे पहले फिगर बनाना, आकृति बनाना। जैसे आकृति बनेगी त्रिकोणमिति में हम बहुत सारी चीजें अपने आप ही समझ जाएंगे। तो शुरू करें। एक आपकी है 30 मीटर ऊंची भवन या फिर बिल्डिंग और एक है 1.5 मीटर लंबा लड़का। ये आपकी मान लो बिल्डिंग है, इस प्रकार से बिल्डिंग आपकी यूं, ये कितनी है, इसकी ऊंचाई है आपकी 30 मीटर। कितनी, 30 मीटर। और लड़का कितना लंबा है, है उसकी लंबाई आपकी 1.5। इससे पहले हमने जितने भी किए हैं ना, जो हमारी आंखें हैं, जो हमारी दृष्टि है, उसको जीरो माना है। यहाँ पर उन्होंने 1.5 दे दिया, मतलब लड़का 1.5 मीटर ऊंचा आपके लगभग बराबर का है, 1.5 मीटर का लड़का है, ठीक है ना। अब वो कुछ दूरी पर खड़ा है, तो मान लो यहाँ पर आपकी बिल्डिंग है, यहाँ पर आपका भवन है, जिसकी लंबाई, जिसकी ऊंचाई, लंबाई कुछ भी कह सकते हैं, कितनी होगी, 30 मीटर हो गई। अब लड़का यहाँ पर खड़ा है, मान लो यहाँ पर लड़का खड़ा है, ये यहाँ पर, और इसकी ऊंचाई कितनी है, 1.5 मीटर। इस लड़के की ऊंचाई आपकी 1.5 मीटर, कितनी है, 1.5 मीटर। तो आपको आधार तो जो आपका है इसको तो मिलाना ही पड़ेगा, पहले से हमको पता है। चलो आधार हम मिला देते हैं। ये मान लो हमने इस प्रकार से आधार मिला दिया, ये आपका इस प्रकार से यहाँ लड़का खड़ा है, उसकी लंबाई है आपकी 1.5। अब देखो आगे और क्या बोल रहे हैं आपके इसमें, जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है, लड़का धीरे धीरे इधर की तरफ चल रहा है। ये मान लो यहाँ इस प्रकार से लड़का था, धीरे धीरे इस भवन की तरफ चला और थोड़ी देर बाद मान लो कहाँ पहुंच गया, यहाँ पहुंच गया। ऐसे ही हुआ ना, यहाँ से यहाँ तक चला, यहाँ पहुंच गया। तो लड़का मान लो यहाँ से यहाँ तक आपका पहुंच गया, थोड़ी देर बाद लड़का यहाँ पहुंच गया, ऊंचे भवन की तरफ जा रहा है, इससे दूर नहीं जा रहा, ठीक ना। आपको इस प्रकार से प्रश्न में बोल रहा है। तो पहले लड़का आपका यहाँ खड़ा था, इसकी ऊंचाई है एक पॉइंट पाँच और धीरे धीरे चलता चलता आपका ये मान लो आपका ही घर है और आपके घर के पास आप जा रहे हैं, घर की तरफ जा रहे हैं। चलो ठीक है, चला गया, कोई बात नहीं। आगे देखो क्या है, तब उसकी आंख से भवन के शिखर, उसकी आंख यहाँ पर डेढ़ वन पॉइंट फाइव मीटर ऊंची और यहाँ पर भी उसकी आंख यहाँ पर, भवन का शिखर ये, पाद बिंदु ये, ठीक है ना। तो अब ये लड़का देखो पहले यहाँ खड़ा खड़ा इस प्रकार से मान लो ऐसे देख रहा था, या उसने इस प्रकार से भवन के शिखर को देखा, यूं देखा, धीरे धीरे लड़का भवन के पास में आ गया। अब भी वहां से वहां इस प्रकार से देख रहा है। उन्नयन कोण 30 डिग्री से 60 डिग्री हो जाता है। जब यहां से भवन की तरफ देखता है, ये कोण आपका 30 डिग्री है और लड़का धीरे धीरे मकान के भवन के पास की तरफ आता है और अब यहाँ खड़ा खड़ा ऊपर की तरफ उसकी इच्छा हो गई ऊपर की तरफ देखने की, उसने क्या किया, इस प्रकार से ऊपर की तरफ देखा। कोण कितने का हो गया, 60 डिग्री का। तो ये पूछा आपको, तो बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी चलकर गया। आप यहां से यहां तक जो चले ना, वो दूरी आपको पूछी है, आप कितने दूर चले, ये आपको पूछा है। तो मुझे ये बताओ, जो आपका ये कोण बनता है, एंगल बनता है, ये हमेशा हॉरिजॉन्टल इस प्रकार से क्षैतिज रेखा होती है उसके साथ बनता है। तो यहाँ पर तो लड़के की ऊंचाई कितनी, डेढ़ मीटर ऊंचाई दे रखी है ना, हमेशा तो आपको यही पॉइंट दे रखा होता है, लेकिन यहाँ पर आपको दे रखी है, इसका मतलब आपके तीस डिग्री के साठ डिग्री के जो भी कोण बनेंगे इस प्रकार से बनेंगे। ये कोण यहाँ पर आपका कितने डिग्री का, थर्टी डिग्री का, और ये कोण यहाँ पर कितने डिग्री का, सिक्सटी डिग्री का। तीस के और साठ के कोण क्षैतिज के साथ बनेंगे। अब आपका बिल्कुल आसान हो गया। आपको ये दूरी दे रखी है, आपको ये बताना ये लड़का यहां से यहां तक कितना चला। ये कैसे ज्ञात करेंगे, बहुत ही आसान काम है। आप देखो पहले ये पूरी दूरी ज्ञात कर लेंगे, जब आपको ऊंचाई दे रखी है आधार एक मिनट में टेन लगेंगे और ज्ञात कर देंगे, लगा सकते हैं ना। अच्छा, और दूसरी बार आप क्या करेंगे, ऊंचाई दे रखी है और ये ज्ञात कर लेंगे। इस पूरे में से जैसे ये भाग माइनस करेंगे, मान लो ये आपका साठ आया, मुझे नहीं पता कितना आएगा, एक मिनट के लिए मान लेते हैं, मान लो ये आपका कितना आया, ये पूरा आया आपका साठ, और ये मान लो कितना आया आपका चालीस, तो ये कितना होगा, आप बोलेंगे सर साठ में से चालीस माइनस के, ये तो आपका बीस होगा। तो आपको इसी प्रकार करना है। अब आएगा क्या वो अभी हम देखेंगे। ये पूरी दूरी मा-, मापनी है और उसके बाद आपको ये माप करना है, और इस पूरे में से जैसे ही ये माइनस करेंगे आपको अपने आप ये दूरी मिल जाएगी। ऐसे ही होगा ना, चलो ठीक है करते हैं। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो गई। प्रॉब्लम क्या हुई, बोले सर यहाँ पर ये थर्टी मीटर दे रखा, तीस मीटर दे रखा, नहीं तीस नहीं होगा। तीस क्यों नहीं होगा? ये जो भी त्रिकोणमिति में हम जो दूरी काम में लेते हैं वो त्रिभुज के अंदर की दूरी काम में लेते हैं, त्रिभुज के बाहर कितनी भी हो, मैं यहाँ नीचे लाइन कर दूं ऊपर लाइन कर दूं, वो कोई किसी काम के नहीं, ठीक है, वो आपके मेजरमेंट में वो नहीं आएगी।
फिर क्या करें, फिर हमें ये करना है, इधर देखो एक मिनट के लिए, अगर लड़के की ऊंचाई डेढ़ मीटर है, ये भी आपकी 1.5 हो गई, और यहाँ तक ये भी आपकी कितनी हो गई, 1.5 मीटर हो गई। ये कितनी हो गई, 1.5 मीटर। जब ये 1.5 मीटर हो गई तो 30 में से ये तो कम ही रहेगी ना आपकी, पूरी 30 तो नहीं रहेगी, कितनी रहेगी? तो इसका मतलब जो ये भाग आपका 30 नहीं रहेगा, कितना रहेगा भैया, ये रहेगा आपका ये 30 माइनस 1.5, तो कितना रहेगा, ये तो आपका भैया साढ़े अट्ठाईस हो गया। कितना, ये 28.5 मीटर इतना। इसका मतलब आप जब भी ये दूरी काम में लेंगे त्रिभुज की, आप 30 काम में नहीं ले सकते। क्यों नहीं काम में ले सकते 30? क्योंकि 30 यहाँ तक है और त्रिभुज के बाहर की जो लंबाई वो त्रिकोणमिति में काम में नहीं आती बिल्कुल, ठीक ना। इसका मतलब ये आपकी साढ़े अट्ठाईस है। आपको जब भी लंब लेना है, ऊंचाई लेनी है, आप साढ़े अट्ठाईस काम में लेंगे, आप 30 काम में नहीं ले सकते। अब वही जो हमेशा का नियम वही लागू होगा और इसमें कुछ नया कुछ है नहीं। चलो शुरू करते हैं। मैं पहले नाम दे दूं त्रिभुज का। ये आपका नाम हो गया ए, ये आपका हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी, ये हो गया ई, ये हो गया एफ और ये हो गया जी। अब आपने साढ़े अट्ठाईस लिखे हैं ना, उसको आपको साढ़े अट्ठाईस पहले बताना भी पड़ेगा। अपनी मर्जी से तो हम नहीं कह सकते ना। अगर हम कुछ लिखेंगे तभी तो हमको मार्क्स देगा वो जो एग्जामिनर बैठा कॉपी चेक कर रहा, नहीं तो नहीं देगा ना। फिर हमको साढ़े अट्ठाईस वो बतानी भी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, ए जी बराबर आपकी कितनी हो गई, थर्टी मीटर, ठीक है ना। ए बी आपकी बराबर हो गई ए जी माइनस बी जी, इसका मतलब तीस माइनस वन पॉइंट फाइव, ये आपकी हो गई अट्ठाईस पॉइंट पाँच मीटर। ए बी कितनी हो गई, ए बी आपकी हो गई अट्ठाईस पॉइंट पाँच मीटर। और यही दूरी हमारे त्रिकोणमिति में या फिर त्रिभुज में काम आएगी, अट्ठाईस पॉइंट पाँच मीटर वाली, तीस वाली, तीस वाली जो हमारे काम में नहीं आएगी। अब चलो त्रिभुज आपका लगा देते हैं, उसके अंदर क्या लगा दें भैया, लगा दें टेन। तो कौन से त्रिभुज में लगाए, हाँ किसमें लगाए त्रिभुज, देखो दो त्रिभुज आपके सामने, ए बी सी और ए बी डी। पहले मैं छोटे वाला ले लूं। चलो त्रिभुज ए बी सी में क्या लगाऊं मैं, टेन लगाऊंगा ना। ये आपका tan theta is equal to क्या होता है, लंब बटे आधार। तो मैं क्या मानूं इसको, ये आपका लंब हो गया आपका ए बी और आधार क्या हो गया आपका बी सी, ये हुआ ना। चलो टेन कितना, टेन साठ, तो अगले स्टेप में टेन सिक्सटी लिख दूंगा मैं। Tan sixty is equal to आपका ए बी और ये आपका क्या हो गया बी सी।
या फिर ए बी को भी मैं चेंज कर सकता हूँ, क्योंकि ए बी तो हमें पता है कितना है आपका, ये आपका है अट्ठाईस पॉइंट पाँच। तो टेन साठ का मान कितना होता है? तो सर टेन साठ का मान तो रूट तीन होता है। हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस कर चुके हैं हम इससे पहले, तो हमें तो याद हो गया बहुत अच्छे से। इसका मतलब टेन साठ का मान कितना हो गया, रूट तीन बराबर आपका हो गया अट्ठाईस पॉइंट पाँच बट्टे बी सी। ये बी से सी जो आधार है वो आपका बी सी हो गया। अब क्या करूं, बोले सर कुछ नहीं करना, इसको इससे गुणा करो, इसको इससे गुणा करो। चलो मैंने गुणा कर दिया तो मुझे क्या मिला, ये आपका हो गया बी सी रूट तीन बराबर आपका आ गया अट्ठाईस पॉइंट पाँच। तो बी सी कितना मिला, ये आपका मिला अट्ठाईस पॉइंट पाँच बट्टे में रूट तीन। क्या दिख रहा नहीं दिख रहा बी सी आपको, एक मिनट के लिए देखिएगा, हाँ दिख रहा क्लियर। तो बी सी कितना हो गया आपका अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे रूट तीन। इसका मतलब ये यहां से यहां तक की दूरी है वो आपकी है अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे रूट तीन। अब वही काम हम करेंगे बड़े वाले त्रिभुज में, उसी जो आपकी बड़े वाले त्रिभुज है उसी में हम त्रिकोणमिति का वही नियम लगाएंगे, ये बटा ये पूरा। तो अब कौन सा लूं मैं, इसी प्रकार कौन सा त्रिभुज लूं भैया, बोलेंगे सर त्रिभुज लेंगे ए बी डी। तो आपका त्रिभुज ए बी डी में क्या लगाऊं मैं, उसमें भी टेन लगेगा क्योंकि बात हो रही है आपके लंब बटे आधार की। एल और ए की जब भी बात हो हम क्या लगाते हैं, टेन लगाते हैं। कोट भी लग सकता है लेकिन हमें कोट के चक्कर में नहीं पड़ना, हमें अभी टेन ही पढ़ना है। तो क्या करें, ये आपका हो गया tan theta is equal to आपका ए बी बट्टा ये पूरी भुजा आधार अब पूरा है बी से लेकर डी तक, तो मैंने लिख दिया आपका बी डी। टेन कितना, बोले सर टेन तो तीस है, तो अगले स्टेप में लिखेंगे टेन थर्टी, और ये आपका दे रखा अट्ठाईस पॉइंट पाँच और बी डी हमें ज्ञात करना है। चलो अभी ज्ञात करते हैं। टेन तीस का मान कितना होता है, बोले सर टेन तीस का मान तो एक बटे रूट तीन होता है, तो ये मैंने ले लिया एक बटे रूट तीन बराबर ये आपका अट्ठाईस पॉइंट पाँच और ये आपका हो गया बी डी। वही काम फिर करेंगे, कौन सा काम, वज्र गुणन। तो इसको मैंने इससे गुणा किया और इसको मैंने किससे गुणा किया, इससे गुणा किया। लेकिन अब मेरे पास जगह नहीं है, बोर्ड आपका पूरा भर गया, तो मैं इसको हटा दूं क्वेश्चन को, ये मैंने यहाँ से हटा दिया। चलो ठीक है, अब नेक्स्ट, हाँ जब इनको गुणा किया तो आपका आया बी डी बराबर अट्ठाईस पॉइंट पाँच और रूट का तीन मीटर, ये आपका आ गया ये, और ये आपका आ गया बी सी। बी से लेकर सी अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे रूट तीन और आपका गुणे में रूट तीन चला गया। न तो हमें ये पूछा, न हमें ये पूछा, पूछा क्या, क्या पूछा भैया, हमें तो ये पूछा सी से डी, अब ये पूरी दूरी भी आ गई और ये भी आ गई, इसका मतलब इस पूरी में से मैं अगर ये माइनस करूं तो मुझे ये तो मिल जाएगा और मुझे ये भी चाहिए और कुछ चाहिए नहीं। चलो अभी देखते हैं क्या होता है। आपका सी डी बराबर बी डी, ये जो सी डी है इस पूरे बी डी में से माइनस करूं मैं क्या, ये बी सी, ये आपका बी सी माइनस करूं ना, ये माइनस का आपका हो गया बी सी, ये आपका है अट्ठाईस रूट तीन, अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन, और माइनस करूंगा मैं अट्ठाईस पॉइंट पाँच बट्टे में आपका रूट कितना है तीन, ये आपका सी डी। अब क्या करेंगे सर, करेंगे क्या, इसके नीचे एक मान सकते हैं ना, कोई फर्क फर्क नहीं पड़ता, आपकी इच्छा मानो तो मानो, नहीं तो ना मानो। अब लेंगे इसका लसब, ये हो गया आपका रूट तीन, यही हुआ ना, एक का भाग रूट तीन में कितनी बार गया, बोले रूट तीन बार गया, इसका भाग देते हैं और ऊपर गुणा करते हैं, इसका मतलब आपका हो गया अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन और गुणे में रूट तीन। ये जो बीच का माइनस है, ये माइनस, ये माइनस मैंने यहाँ लगा दिया, और दूसरा रूट तीन का भाग रूट तीन में कितनी बार गया, एक बार, इसका मतलब ये संख्या हो गई आपकी अट्ठाईस पॉइंट पाँच गुणा एक, एक चाहो तो लिखो चाहो तो मत लिखो, आपकी इच्छा है। ये नेक्स्ट देखो कितना हो गया आपका, ये हो गया अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन और रूट तीन हो गए तीन, और अट्ठाईस को एक से गुणा किया कोई फर्क नहीं पड़ा तो ये आपका अट्ठाईस पॉइंट पाँच ही रहा, और बट्टे में क्या है आपका रूट तीन। अट्ठाईस पॉइंट पाँच को रूट तीन से गुणा करो या तीन से गुणा करो, कितना होगा अभी देखते हैं गुणा करके। ये अट्ठाईस पॉइंट पाँच और गुणा किया मैंने तीन से, पाँच गुणा तीन पंद्रह, हासिल की एक, आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस, हासिल की दो, तीन दूनी छः और दो आठ, ये पिचासी पॉइंट पाँच हो गया। ये आपका हो गया पिचासी पॉइंट पाँच माइनस अट्ठाईस पॉइंट पाँच और बट्टे में कितना रूट तीन। इसमें से माइनस करो ना, ये इसमें से मैंने माइनस किया अट्ठाईस पॉइंट पाँच तो जीरो, पंद्रह में से आठ गए सात और आठ में से दो गए, ये सात में से दो गए आपके कितने हो गए पाँच, सत्तावन। इसका मतलब ये आया आपका सत्तावन बट्टे रूट तीन। लेकिन हम क्या करते हैं, उत्तर को बट्टे में नहीं छोड़ते हैं। तो मैं क्या करूं, क्या सत्तावन को मैं उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दुबे अड़तीस, उन्नीस तीस सत्तावन, क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? उन्नीस गुना तीन लिख सकता हूं? बोले हाँ सर लिख सकते हो, तो मैंने लिख दिया उन्नीस गुना तीन। क्या मैं उन्नीस गुणा तीन को ऐसे लिख सकता हूँ क्या, उन्नीस गुणा रूट तीन गुणा रूट तीन? बोले हाँ सर, तीन को रूट तीन गुणा रूट तीन कह सकते हैं, बट्टे में क्या हो गया रूट तीन। अब देखो इस रूट तीन से ये रूट तीन कट गया, कितना बचा उन्नीस रूट तीन। क्या बचा सी डी, क्या बचा सी डी बराबर आपका हो गया उन्नीस रूट तीन मीटर, यही था ना। इसका मतलब लड़का कितना चला, यहां से लेकर यहां उन्नीस रूट तीन मीटर चला, ये आपका इतना चला। तो आप हिंदी में लिख देंगे अतः लड़का उन्नीस रूट तीन मीटर चला। ये आपका आंसर हो गया। नोट करो सारा का सारा बिल्कुल एकदम अच्छे से। हो गया नोट, मिटा दूं? चलो ये मैं मिटा रहा हूं, उसके बाद फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। हम्म, कौन सा? 18 के बाद आपका आ गया 19। ये क्वेश्चन नंबर 19 है। चलो इसको हल करते हैं। क्या है? 7 मीटर ऊंचे भवन, एक मकान है जिसकी ऊंचाई 7 मीटर के शिखर से एक टावर, अब टावर किसी कंपनी का होगा, जो आपकी मोबाइल कंपनी है उसका टावर होगा। अब टावर तो मकान से तो सामान्यतः बड़े ही होते हैं, इसका मतलब चलो मैं ये मकान बना देता हूँ। ये मान लो आपका 7 मीटर का मकान है, ये 7 मीटर का मकान है, इसकी ऊंचाई आपकी है 7 मीटर, ये आपकी बिल्डिंग है, कितना है? 7 मीटर। इसके सामने पता नहीं कोई टावर खड़ा किसी कंपनी का होगा। चलो मैंने इसको इस प्रकार से बना दिया, ये ऐसे टावर है, इसके कम, मकान के जस्ट सामने इस प्रकार से खड़ा है, और ये इसका पाद बिंदु और इसका पाद बिंदु दोनों को मैंने मिला दिया, ये भी जमीन पर और ये भी आपका जमीन पर। ये आपका मकान जिसकी ऊंचाई 7 मीटर दे रखी है, टावर की ऊंचाई हमें पता नहीं कितनी। पूछा क्या, देखो 7 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक टावर के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री। आप यहां खड़े हैं अपने मकान पे और सामने जो कंपनी का टावर है उसके ऊपर कुछ लगा रखा है, जो आपका इंस्ट्रूमेंट लगा रखा है, आप देख रहे हैं। इस प्रकार से जब आप यूं देखते हैं खड़े खड़े तो कितने का कोण बन रहा है? कोण बन रहा है आपका 60 डिग्री का। कितने का? 60 डिग्री का, आपका 60 डिग्री का कोण बन रहा है। और इसके पाद का अवनमन कोण, यहीं खड़े खड़े अपने छत पे खड़े खड़े मक, जब टावर के शिखर को देखते हैं तो कोण बनता है 60 डिग्री का। और यहीं खड़े खड़े जब टावर जहां पर आपका जमीन से जुड़ा है आप उसकी तरफ देखते हैं तो कोण कितने डिग्री का? 45 डिग्री का। अगर ये 45 का तो ये भी कितने का होगा? 45 का। इसको हम यहाँ से हटा देते हैं, यहाँ लिखने की जरूरत ही नहीं रहती, हमें पता है। तो क्या किया आपने, आप अपने भवन पे, आप अपने मकान पे खड़े हैं, जब आपने शिखर की तरफ देखा तो हो गया 60 डिग्री का, लेकिन जब पाद की तरफ देखा तो कोण कितने का हो गया? 45 का। पूछा क्या भैया? टावर की ऊंचाई पूछी।
कैसे करेंगे? बहुत ही सिंपल है, पहले मैं समझा देता हूं, उसके बाद फिर हम पूरा करेंगे। अगर आपको ये सात मीटर दे रखा है, मुझे बताओ ये भुजा कितनी होगी? बोले सर ये तो सात मीटर होगी। क्या होगी सात मीटर? सात मीटर इसलिए होगी कि तो आयत है, और आयत में जो आपके सम्मुख भुजाएं होती है, आमने सामने की भुजाएं वो होती क्या होती, बराबर होती है। इसका मतलब अगर ये सात मीटर है तो ये भी कितनी होगी, सात मीटर। अब हमें सिर्फ ये मापना है, यहाँ से यहाँ तक तो टावर की ऊंचाई सात मीटर होगी, यहाँ से यहाँ हम मापते ही क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे और जोड़ते ही आपका उत्तर मिल गया। ऐसे ही होगा ना। तो लेकिन जोड़ेंगे कैसे, बोले सर इसको निकालेंगे कैसे? बहुत आसान काम है। अगर ये सात दे रखी है, इससे ये ज्ञात कर सकते हैं ना भाई, साइन कोस टेन को चलेगा ज्ञात करेंगे। अगर ये ज्ञात हो गई तो ये भी तो ज्ञात हो जाएगी। क्यों होगी? ये भी तो आयत है, इसके सामने की भुजा बराबर। जैसे ही ये ज्ञात होगी, ये आधार ऊंचाई ये भी तो ज्ञात हो जाएगी। हाँ बोले हाँ सर ऐसे तो बहुत आसान काम हो जाएगा। फिर शुरू करें तो मैं चलो नाम दे देता हूँ। सबसे पहले मैंने नाम दे दिया, इसका नाम ए, इसका नाम मैंने दे दिया बी, इसका नाम दे दिया सी, इसका नाम दे दिया डी और इसका नाम मैंने दे दिया ई। पहले आयत की भुजाएं बराबर मान लेते हैं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो आंसर नंबर आपका 19, आप लिखेंगे B C D E, B C D E एक क्या है, एक आयत है, आयत है ना। जब आयत है अतः आप कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, बोले सी सॉरी बी सी बराबर होगी आपकी डी ई के, ये भुजा ये भुजा बराबर, और कितना, सात मीटर। सी डी बराबर होगी बी ई के, होगी कितनी हमें नहीं पता है, अभी हम ज्ञात करेंगे उसके बाद देखेंगे कितना होगा, ये कितनी होगी अभी ज्ञात कर लेंगे, एक मिनट लगेगा और क्या लगेगा। चलो अब बढ़ते हैं। अब त्रिभुज देखो, आपके सामने दो त्रिभुज है, एक है ये त्रिभुज और एक है आपका ये त्रिभुज। पहले मैं ये छोटे वाला त्रिभुज ले रहा हूं, तो कौन सा, सी डी ई त्रिभुज सी डी ई में क्या लगाऊं, साइन कोस टेन। बोले सर लंब और आधार की बात हो रही है, एल और ए की जब भी बात होती है हम क्या लगाते हैं, टेन लगाते हैं। चलो मैंने लगाया टेन, तो ये आपका हो गया tan theta is equal to किसके बराबर, ये लंब बटे आधार, इसका मतलब डी ई बटे सी डी। टेन कितना, बोले सर टेन पैंतालीस, फोर्टी फाइव, ये मैंने लगा दिया अगले स्टेप में, ये टेन पैंतालीस, ये मुझे साथ दे रखी है, और इसको चलो मैंने नाम दे दिया एक्स। अगर ये एक्स है तो ये भी कितनी होगी, एक्स होगी, क्योंकि आमने सामने की भुजाएं बराबर है। तो ये मैंने नाम दे दिया इसका एक्स। टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, टेन पैंतालीस का मान तो एक होता है, तो मैंने कितना लिखा, एक। ये आपका सात बटे एक्स। जब मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई की, जब मैंने वज्र गुणन किया इसको इससे, तो मुझे मिला एक्स बराबर सात मीटर।
कितना मिला? सात मीटर। इसका मतलब ये भुजा आपकी सात मीटर है, ये सात है तो ये भी कितनी है? सात मीटर। यहाँ पर उत्तर कितना आ गया आपका? सात मीटर। ये सात मीटर, ये सात मीटर। अब जब ये सात मीटर आ गई, इसे हम एक मिनट में ज्ञात कर सकते हैं ना, साइन कोस टेन कुछ लगा के बोले हाँ सर ये तो बहुत आसान काम हो गया, चलो लगाते हैं। तो इसी प्रकार कौन सा त्रिभुज लूं अब? बोले सर त्रिभुज लेंगे ए बी ई। तो त्रिभुज ए बी ई में क्या लगाऊं? टेन थीटा। ये आपका टेन थीटा बराबर क्या होता है? लंब बटे आधार। लंब है आपका ए बी और आधार कितना है? बी ई। ये आपका हो गया बी टेन कितना? बोले सर टेन साठ है। अगले स्टेप में मैं लिखूंगा tan sixty is equal to आपका ए बी और बी ई हमने ज्ञात कर लिया कितना है? सात। टेन साठ का मान कितना, कितना टेन सात का मान, टेन सिक्सटी का कितना बोले वो रूट थ्री। ये आपका हो गया रूट थ्री बराबर आपका ए बी और ये कितना हो गया सात। अब हम कर देते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको मैंने इससे गुणा किया और इसको मैंने किससे गुणा किया इससे, या तो कुछ है ही नहीं किससे गुणा करें। तो क्या मिला मुझे? ये मिला ए बी बराबर आपका सात रूट तीन मीटर। ए बी मुझे मिल गई सात रूट तीन। इधर देखो भैया ये सात मीटर और ये आपकी सात रूट तीन मीटर। अब मैं क्या करूं, मुझे तो टावर की ऊंचाई चाहिए ना, तो बहुत सिंपल है भाई, टावर तो यहाँ से यहाँ तक इतना लंबा है, इतना ऊंचा है ना, इसका मतलब ये और ये दोनों मैं जोड़ दूं मुझे तो मेरा आंसर मिल जाएगा। जोड़ो फिर, चलो ठीक है अभी जोड़ते हैं, इसको हटा दूं, चलो इसको हटा देते हैं, आपको जरूरत नहीं है, ये हटा दिया मैंने आपके सामने से क्वेश्चन। अब टावर की ऊंचाई है आपकी कितनी? बोले सर ये तो ए से लेकर सी तक है आपकी, तो ये ए सी बराबर ए बी और इसके साथ जुड़ जाएगा आपका बी सी। ए बी आपका सात रूट तीन और बी सी आपका सात, तो मुझे उत्तर मिला, देखो इसमें भी सात पड़ा है, इसमें भी सात पड़ा है, तो मैं कॉमन ले सकता हूँ, ये सात और ये आपका रूट तीन प्लस एक, ये आपका ए सी। तो उत्तर कितना मिला? टावर की ऊंचाई होगी आपकी सात, सात रूट सात और रूट तीन प्लस एक मीटर, ये टावर की ऊंचाई हो गई। टावर की ऊंचाई कितनी? सात रूट तीन प्लस एक और यूनिट हो गई इसकी इकाई क्या हो गई? मीटर। नोट कीजिएगा, ये आपका हो गया, इसको नोट करो भी। हाँ तो इसको नोट कर लिया होगा आपने बहुत अच्छे से। आज के लिए इतना ही। बहुत अच्छे से इसको एक बार अगर समझ में नहीं आए तो इस वीडियो को बार बार रिवाइज करके, बार बार, ठीक है ना, इसको रिवाइंड करके बार बार देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने जो अगले क्वेश्चन है वो आएंगे कल। आज तक के लिए इतना ही। जय हिंद।